अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं असगर मल्लिक और आप देख रहे हैं Asgar presentation. दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं फिर से कहना चाहूँगा कि अगर आप अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं एक एक करके आपको बहुत सारे चीज़ दिखाऊंगा और ये बताऊंगा कि हमारे देश के 80% से भी ज़्यादा मीडिया नोटों के गड्डी में बिकने वाला कितना बड़ा बिकाऊ है। और आपको ये भी बताऊंगा कि दिल्ली के निज़ामुद्दीन इलाके में Tabligi jamaat के साथ हुआ क्या था और ये गैर जिम्मेदार और झूठ फैलाने वाला मीडिया दिखा क्या रहा है। गिरगिट तो अपने आप का रंग बदलता है और किसी को मालूम नहीं पड़ता, लेकिन हमारे देश का जो 80% से भी ज़्यादा मीडिया है, जो बीजेपी आरएसएस का गोद लिया हुआ मीडिया, वो कैसे अपने आप पर तो नहीं लेकिन दूसरों पर, दूसरे चीज़ पर हिंदू मुसलमान का रंग डाल के उसको पेश करके लोगों को, लोगों पर कितना झूठ फैला रहा है। देखिए, एक न्यूज़ चैनल का है ये पिक्चर, ऊपर उस न्यूज़ चैनल का लोगो भी दिख रहा है और एकदम बिल्कुल नीचे एक टेक्स्ट फ्लैश है, देखिए ब्लैक कलर में, निज़ामुद्दीन ने बढ़ाया कोरोना का ख़तरा। मैं जूम करके दिखा रहा हूँ आपको, बिल्कुल नीचे निज़ामुद्दीन ने बढ़ाया कोरोना का ख़तरा। मतलब ये कोई पढ़ेगा न्यूज़ चैनल में, ये कोई देखेगा, वो तो कुछ और ही समझ लेगा। निज़ामुद्दीन, हम, इनका कहना है हमारे देश में कोरोना वायरस का ख़तरा बढ़ा दिया है निज़ामुद्दीन ने, जो कि बिल्कुल गलत है। अभी भी जांच चल रहा है कि, कि किस पर कि, कितना कोरोना वायरस है। जो लोग हॉस्पिटल में हैं वो सब कोरोना वायरस का मरीज़ नहीं है, उसको चेकिंग के लिए रखा गया है। और दूसरी बात, हमारे देश में कोरोना वायरस का ख़तरा बढ़ाया निज़ामुद्दीन ने नहीं, कोई Tabligi jamaat नहीं है। हमारे देश में कोरोना वायरस का ख़तरा बढ़ाया खुद मोदी सरकार ने। कैसे? जब दिल्ली में पहली बार कोरोना वायरस का केस आया, एक महिला, वो महिला क्या Tabligi jamaat से थी? नहीं थी। जो 18 साल का लड़का इंग्लैंड से कोरोना वायरस का मरीज़ बन के कोरोना वायरस को साथ में लाया था हमारे देश में, कोलकाता में, और अपने घर आके और 4 मेंबर को कोरोना वायरस का मरीज़ बना दिया, तो वो लड़का क्या इंग्लैंड से Tabligi jamaat से आया था? नहीं आया था। इसका मतलब कोलकाता में जो कोरोना वायरस का मरीज़ बन गया, बढ़ा दिया, वो क्या Tabligi jamaat ने बढ़ाया? नहीं बढ़ाया। और एक बात देखिए, मीडिया कह रहा है Tabligi jamaat में शामिल हुए विदेशी लोग जो विदेश से कोरोना वायरस को लेके भारत आया था। अगर ये सच भी है, इसका जिम्मेदार कौन है? भारत सरकार है। अगर वो विदेश से आया, वो सरकारी तौर तरीके से वीज़ा लेके टिकट खरीद के जब भारत आया था तो उसको भारत क्यों आने दिया? अगर आने भी दिया तो एयर एयरपोर्ट से बगैर चेकिंग के क्यों छोड़ा गया? इसके जिम्मेदार कौन है? भारत सरकार है, Tabligi jamaat नहीं है। हमारे देश का झूठ फैलाने वाला मशीन हमारे भारतीय मीडिया, वो कैसे प्लान करके खबर दिखा रहा है देखिए। कोई अगर मंदिर में अटक जाता है तो वो फंस गया है, कोई आश्रम में अटक जाता है फंस गया है, कोई रोड पे बेचारे मजदूर रहने का ठिकाना नहीं है, हज़ारों संख्या में इकट्ठा होके जब चल रहा है वो फंस गया है। ये हम भी कह रहे हैं वो फंस गया है। लेकिन जब Nizamuddin markaz में Tabligi jamaat वाले जब अटक गया है, उसको कह रहा है छुपा हुआ है, वो छुपा हुआ नहीं है, वो भी फंस गया है। इतना झूठ खबर क्यों? और एक वीडियो देखिए दोस्तों। दोस्तों ये वीडियो थोड़ा आप गौर से देखिए, ये सेल्फी कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा है, इसलिए थोड़ा ये जो लिखा है ये उल्टा दिख रहा है। आप ये वीडियो देखिए।
लेकिन क्रोनोलॉजी समझाने की जरूरत है। तेरह तारीख को देश का स्वास्थ्य मंत्रालय कहता है corona is not a health scare. तेरह से पंद्रह के बीच में डेढ़ हजार लोग थे निजामुद्दीन में, तो सोलह मार्च तक सिद्धि विनायक मंदिर बंद नहीं था, सोलह मार्च तक उज्जैन का महाकालेश्वर मंदिर बंद नहीं था, सत्रह मार्च तक शिरडी का साईं बाबा मंदिर बंद नहीं था, सत्रह मार्च तक शनि शिंगणापुर बंद नहीं था, अट्ठारह मार्च तक वैष्णो देवी का मंदिर बंद नहीं था, बीस मार्च तक काशी विश्वनाथ का मंदिर बंद नहीं था। उन्नीस तारीख को प्रधानमंत्री पहली बार सोशल डिस्टेंसिंग की बात करते हैं, उससे पहले कहा जाता है हेल्थ केयर ही नहीं है, और सारा का सारा निजामुद्दीन पर लेकर आके बैठ जाएंगे।
तो दोस्तों ये जो न्यूज़ चैनल में दिखाया गया, ये बाकी गोदी मीडिया आपको नहीं दिखाएंगे क्योंकि वो बिक चुके हैं, वो बिकाऊ हैं। हमारे देश के मीडिया वाले, न्यूज़ चैनल वाले अपने स्टूडियो पर एक पैनल बनाकर सबको बुला के, जो लोग, जो क्या कहूँ एक तरह का कुत्ता है, जो कुत्ते लोग Tabligi jamaat का बहाना बनाकर मस्जिदों पर, मदरसों पर और मुसलमान पर टारगेट कर रहे हैं, क्या उन लोगों को सिर्फ यही दिखता है? देवबंद पर जो मरीज़ों के लिए, कोरोना वायरस मरीज़ों के लिए आइसोलेशन वार्ड बनाया गया, क्या उन लोगों को वो नहीं दिखता? एएमयू, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, वहाँ पे कोरोना वायरस के मरीज़ों के लिए डॉक्टर को रखा गया उनके ट्रीटमेंट के लिए, क्या वो नहीं दिखता? जो अजीम प्रेम जी है, हमारे भारत के जो दूसरा सबसे अमीर व्यक्ति अजीम प्रेम जी, उसने पचास हज़ार करोड़ रुपए भारत सरकार के हाथ में इसलिए दिया ताकि कोरोना वायरस के मरीजों को बचा सके।
वो नहीं दिखता क्या हमारे देश के मीडिया और वो बुलाए गए जो कुत्ते हैं उनको? हमारे सरकार को ये नहीं दिखता कि सिप्ला कंपनी का जो ऑनर है उन्होंने भारत सरकार को फ्री ऑफ कॉस्ट जो दवाई मुहैया कराने का जो निर्णय लिया, वो नहीं दिखता हमारे सरकार को। सिर्फ एक बहाना होता है कोरोना वायरस लेके कितना न्यूज़ चलाऊं, एक फिर हिंदू मुसलमान टॉपिक पे तो आना ही है जिससे उसका रोजी रोटी चलता है। न्यूज़ में बार बार ये कहा जा रहा है कि Tabligi jamaat में शिरकत करने वाले सारे लोग और उनका जो आयोजक है वो इस घटना को छुपाया है, पहले दिन से कांटेक्ट में है। आप पहले ये वीडियो देखिए।
न सिर्फ लापरवाही बरती बल्कि चीजों को छुपाया और प्रशासन का आदेश नहीं माना। आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए दिल्ली सरकार ने निर्देश दिए हैं पुलिस को।
ये किसने कहा कि हमने कोई चीज़ छुपाई है? हम पहले दिन से उनके कांटेक्ट में हैं। हमने उन्होंने कहा कि भाई आप हमारे पूरे जितना मजमा है उसकी लिस्ट दीजिए। हमने पूरी लिस्ट बना
कानूनी कार्रवाई की बात हो रही है आप पर, उस पर क्या प्रतिक्रिया है?
तो पूरा हमने जब उसको, मैं अपनी पूरी बात कर लूँ तो वो हमने पूरी लिस्ट बना करके दी। उसके साथ साथ जो है उन्होंने कहा कि हमारे पास बसों का इंतजाम नहीं है, आपके पास अगर बसों का इंतजाम हो आप बसों की फहरिस्त दीजिए। हमने बसों की फहरिस्त, उन्होंने कहा ड्राइवरों के नंबर, ड्राइवर के नाम, वो सब हमने उनको दिए बना करके। उसके बाद जो है वो रात में ये उनको हमने पूरा प्रोसेस करके पूरा दे दिया। उन्होंने कहा आप सुबह में आइए। सुबह में हम गए तो वो कहने लगे कि अभी हम इस तरह की परमिशन नहीं दे सकते इतनी बड़ी तादाद में, आप ऐसे कीजिए अपने अपने मजमे को वहीं रोकिए। और मजमे को रोकने के बाद यानी वो हम इसको करेंगे, यानी कि हमारी तरफ जो है वो उधर प्रशासन की तरफ से, आपके थाने की तरफ से बराबर एक प्रेशर है कि भाई ऐसे मजमे को हम क्या करें। उन्होंने कहा कि नहीं मैं अभी एस एच ओ को भी फ़ोन कर देता हूँ और डी सी पी साहब को, जी एस डी एम साहब ने कहा।
तो दोस्तों, ये निज़ामुद्दीन में जो Tabligi jamaat का जो इज्तिमा हुआ उसका, उसी का एक सदस्य है। वो मरकज़ में tablig jamaat में शिरकत किए हुए जो लोग थे वो छुपा, छुपे थे या फिर वो फंसे हुए थे और उसको सरकार की तरफ से कोई उतना अच्छा मदद भी नहीं मिला। ये वीडियो देखिए दोस्तों।
जब लॉकडाउन अनाउंस हुआ, जब कोरोना का संकट को क्लियर किया कि हाँ बीमारी मध्य भारत के अंदर है और लॉकडाउन घोषित कर दिया प्रधानमंत्री ने, जो जहां है वहीं रह जाए, ऐसा गैर जिम्मेदाराना बिना किसी तैयारी के लॉकडाउन घोषित किया। गलती किसकी? मोदी सरकार की। उसके बाद मरकज निजामुद्दीन की कमेटी ने जिम्मेदारी से एसएचओ को इन्फॉर्म किया कि हमारे यहाँ पे फॉरेन नेशनल्स भी हैं, भारत के नागरिक भी हैं, सब लोग हैं, दूसरे स्टेट्स के भी लोग हैं। 1500 लोगों को हम उनके घर भेज चुके हैं, 1000 लोग अभी भी यहाँ फंसे हुए हैं, जिसमें वॉलंटियर्स भी जो यहाँ काम करते हैं वो भी मौजूद हैं। आप इसको निकालने के लिए मदद कीजिए। ये लेटर मौजूद है वहां पर, जिसकी रिसीविंग दी है एसएचओ ने। एसएचओ ने क्या कहा कि अभी आप रुकिए, अभी आप यहीं रखिए, हम कुछ करते हैं। मरकज निजामुद्दीन कमेटी ने यह कहा हमें गाड़ियों के पासेस दे दिए ताकि हम निकाल सकें यहाँ से लोगों को, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन बंद हो गया है लॉकडाउन की वजह से। पर एसएचओ साहब, पुलिस, दिल्ली पुलिस ने कुछ नहीं एक्शन लिया। उसके बाद मरकज कमेटी ने किसको लिखा? एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस को दिल्ली के, कि हमें पासेस दीजिए ताकि हम लोगों को भेज सकें। एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस की रिसीविंग मौजूद है, पर उन्होंने भी कुछ नहीं किया। उसके बाद एसडीएम को लिखा कि एसडीएम साहब पासेस दिलवाइए हमको ताकि हम लोगों को भेज सकें, पर एसडीएम साहब ने भी कुछ नहीं किया, कहा डीएम के यहाँ आ जाओ।
डीएम ने क्या कहा? डीएम ने कहा कि हम पासेस अभी देते हैं, आपको टालते रहा। डीएम, डीएम, एसडीएम किसके अंडर में आते हैं? केजरीवाल सरकार के अंडर में आते हैं। Additional commissioner of police SHO किसके अंडर में आते हैं? मोदी सरकार के अंडर में आते हैं। इनकी नाकामी के ऊपर जिम्मेदार ठहराया जा रहा है मरकज को, जो निरंतर मेहनत करे जा रही थी कमेटी वहां की लोगों को निकालने के लिए, और सरकार के आदेशों का पालन करते हुए किसी को बाहर नहीं घूमने दिया, किसी को इधर उधर नहीं जाने दिया, वहीं पर रोक के रखा गया कि यहां से मत निकलिए, हमारी एसएचओ से बात चल रही है, हमारी डीएम से बात चल रही है, आपको अपने घर पहुंचाएंगे। उसके बाद वहां एक भी कोरोना का केस पॉजिटिव अभी तक नहीं हुआ। अगर होते इतने केसेस पॉजिटिव दो ढाई सौ, तो दिल्ली पुलिस प्रेस कॉन्फ्रेंस करके।
तो दोस्तों, ये जो खबर है ये किसी न्यूज़ चैनल में आपको देखने को मिला? नहीं मिला। एक दो न्यूज़ चैनल है ईमानदार, उसको छोड़ के बाकी न्यूज़ चैनल में आपको देखने को मिला? नहीं मिला। और Tabligi jamaat markaz के जो आयोजक हैं आयोजक हैं उनके खिलाफ एफआईआर की जो ऑर्डर दिया गया, अगर F I I F I R कराना ही है तो सबसे पहले राज्य सरकार और केंद्र सरकार पर एफआईआर कराना चाहिए, क्योंकि ये जो Tabligi jamaat का जो इज्तिमा है, इस, ये ये लोग अपने आप नहीं किया, इसका ऑर्डर पास हुआ राज्य सरकार और केंद्र सरकार की तरफ से इज्तिमा का परमिशन लिया गया, तब ये इज्तिमा हुआ। अगर ऐसी ही बात है तो परमिशन क्यों दिया गया? तो कटघरे में खड़ा हो रहा है राज्य सरकार और, और केंद्र सरकार। और मैं पहले भी कहा था, हमारे देश में कोरोना वायरस फैलने का फैलने का अगर जिम्मेदार कोई सबसे पहले है वो है हमारा भारत सरकार, क्योंकि ममता बनर्जी के बार बार ऐलान करने के बाद भी कोई flight, domestic flight, international flight, trains बंद नहीं किया। क्यों नहीं बंद किया? सुनिए, मध्य प्रदेश में सरकार बदलने जा रहा था, कांग्रेस से बीजेपी में बदलने को जा रहा था, उनका एक प्रोग्राम बाकी था, उस प्रोग्राम के लिए, उनके पार्टी के लिए वेट कर रहे थे मोदी सरकार। ये सच है, ये झूठ नहीं है दोस्तों। अभी देखिए, उस पार्टी के बाद जब कांग्रेस सरकार से बहुमत हासिल करके बीजेपी ने अपना सरकार बनाया, उसके अगले ही दिन घोषित कर दिया गया लॉकडाउन। तो गैर जिम्मेदार कौन है? मोदी सरकार नहीं है? अगर F I I F I R कराना ही है सबसे पहले मोदी सरकार पर कराइए। अगर दिल्ली राज्य सरकार के अंडर में आते हैं तो राज्य सरकार पर एफ आई आर कराना चाहिए, Tabligi jamaat पर नहीं। अगर कराना है तो पहले उन लोगों को कराइए। तो दोस्तों, Tabligi jamaat को लेकर जो झूठ फैलाया जा रहा है मीडिया, भारतीय मीडिया द्वारा, और Tabligi jamaat का नाम लेकर मुसलमान मस्जिद और मदरसों मदरसों का नाम बदनाम कर रहे हैं, एक तरह से बदनाम कर रहा है, वो सच नहीं है। दिल्ली पुलिस और प्रशासन अपना नाकामी छुपाने के लिए, अपनी गलती छुपाने के लिए Tabligi jamaat पर और उस इज्तिमा पर मतलब आरोप लगा रहे हैं। तो दोस्तों, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, ऐसे झूठ खबर देख के आप उत्तेजित ना हो और इस वीडियो को भी अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। शुक्रिया।